ये आप देख रहे हो हमारा एरर फिर भी आ रहा है नया फैन लगाने के बाद भी। तो हमारी प्रॉब्लम जो है वो, हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली NCR का number 1 service centre Suraj Computers. आज ही हमारे पास एक लैपटॉप आया हुआ है जिसका मॉडल है HP x360 14 है ये मॉडल। और मॉडल हम कहाँ से देखते हैं ये आपको हम बता देते हैं। बैक में ये इसका आपका बॉटम में ये यहाँ पे मॉडल नंबर लिखा रहता है, ये करके इसमें मॉडल नंबर लिखा रहता है 14AY ये मॉडल है। x360 laptop है ये, तो 14 इंच का लैपटॉप है। इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है हम आपको बता देते हैं। इसकी प्रॉब्लम मॉडल नंबर तो आपने देख ही लिया कि कहाँ से देखते हैं इसमें। अब हम इसकी प्रॉब्लम की यदि बात करें तो इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है। प्रॉब्लम इसमें जो आ रही है, प्रॉब्लम इसमें ये है कि यदि हम मशीन ऑन करते हैं तो हमारी मशीन ऑन होने पर फैन का एरर देती है, इसमें फैन का एरर आ जाता है। तो ये एरर क्यों आता है, क्या कारण हो सकता है? किसी में फैन भी खराब होता है, किसी में मदरबोर्ड की भी प्रॉब्लम होती है। फैन जब खराब होता है तो क्यों खराब होता है? फैन जब खराब होता है तो धूल मिट्टी की वजह से खराब होता है। जब ज्यादा धूल मिट्टी इकट्ठी हो जाती है तो हमारा फैन के जो बुश होते हैं वो खराब हो जाते हैं, या तो आवाज करनी शुरू कर देते हैं या फिर वो बिल्कुल बंद हो जाते हैं। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए सबसे पहला काम तो आप ये करें कि लैपटॉप को बेड पे यूज ना करें। धूल मिट्टी का एरिया, जैसा कहीं साइट वगैरह पे आप जा रहे हो, ऐसी जगह उसको मत यूज करें, बहुत ज्यादा यूज वहां मत करें। किसी बंद पैक उसमें लैपटॉप को यूज करें। सबसे मेन काम है कि आप लैपटॉप को बेड पे यूज ना करें। मोस्टली हम देखते हैं यूजर्स जो होते हैं कमरे में भी बेड पे रख के काम करते हैं, तो आप ऐसा ना करें। उससे क्या होता है, हमारा फैन खराब हो जाता है, फैन में धूल मिट्टी हो जाती है, हीटिंग का इशू आना शुरू हो जाता है। तो इस टाइप की ये प्रॉब्लम इसमें आती रहती है। इन सबसे बचने के लिए आप अपना यही काम जो हमने आपको प्रिकॉशन बताया है वही प्रिकॉशन आप उसमें ले। तो इसमें अब जो हम ऑन किया है, अब लैपटॉप हमारा ऑन हुआ है, थोड़ा इसमें बैटरी नहीं थी, बैटरी डाउन थी, इस वजह से ये लेट ऑन हुआ है। तो इसमें जब स्टार्ट करते हैं तो हमारा ये आ जाता है सिस्टम फैन एरर आता है इसमें, system detect cooling fan not is working properly. तो इसमें सबसे पहला केस यही होता है कि हम फैन को चेंज करके देखें। उसके बाद यदि नहीं हो रहा है तो हमने इसमें क्या किया वो हम आपको बता देते हैं। फैन चेंज करके देखते हैं कि हमारा ये प्रॉब्लम फैन से सॉर्ट आउट होता है या नहीं होता है। तो हम आपको दिखाते हैं इसका फैन कैसे चेंज होता है। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आप हमें बताएं कि हम किस तरीके से आपकी मदद कर सकते हैं, आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, किस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है, वो हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं तो हम आपकी समस्या का समाधान ऑनलाइन भी बता सकते हैं कि कमेंट में ही हम आपको बता दें कि क्या प्रॉब्लम हो सकती है आपकी। ये सॉल्यूशन तो खैर नहीं हो पाता, मान के चलो आपके लैपटॉप में प्रॉब्लम है, आपका फैन खराब है, तो फैन तो चेंज ही करना पड़ेगा, वो ऐसा तो नहीं हो पाएगा, पर हम आपको बता सकते हैं कि प्रॉब्लम <coughs> आपके लैपटॉप में क्या आ रही है। और हम इससे पहले इसको लैपटॉप को खोलें, हम आपको बता देते हैं x360 laptop कैसा होता है। ये जो x360 laptop है ये नॉर्मल यूज के लिए होते हैं, होम यूज है, ये प्रोफेशनल यूज नहीं होते हैं कि हम इसको बिजनेस लैपटॉप नहीं कह सकते हैं। नॉर्मल लैपटॉप होते हैं, टच स्क्रीन वगैरह होता है, टच स्क्रीन का ये लैपटॉप होता है। तो टच स्क्रीन आप ये देखो तो नॉर्मल काम में तो होता नहीं है, किसी प्रॉपर्टी वगैरह के काम में ये यूज होते हैं टच लैपटॉप। और ये आप देखो, ये हमारा टच स्क्रीन लैपटॉप रेडी हो गया है। तो वैसे लैपटॉप अच्छे होते हैं, अब SSD आने लगी तो SSD से और अच्छी स्पीड फास्ट हो गई है। 8 GB RAM होती है, i5 में ये 10th generation processor इसमें लगा हुआ है। तो बेसिक काम के लिए, पढ़ाई वगैरह, नॉर्मल काम हो आपका, कोई वो ऑनलाइन वगैरह का काम हो, इस टाइप के काम होते हैं तो वो हमारे टच से भी ज़्यादा ईजी हो जाते हैं। टच स्क्रीन पे काम करके जल्दी फास्ट स्पीड से हमारा काम हो जाता है। तो ये इस प्रकार इसमें हम आपको दिखा रहे हैं कि इस तरह से हम इसको यूज कर सकते हैं। प्रॉब्लम इसकी फैन की है। यदि फैन हमारा नहीं चल रहा है तो हम आपको एक बात और बताएंगे, आप फैन लैपटॉप को ज़्यादा यूज मत करें, क्योंकि हीटिंग का इशू आके आपके मदरबोर्ड में भी प्रॉब्लम आ सकती है। वैसे तो मशीन चल जाएगी, आपको एरर देगी, एरर से आप एंटर मारोगे आपकी मशीन रनिंग हो जाएगी जैसे ये हो रही है, पर नहीं चलाना चाहिए हमें लैपटॉप, क्योंकि उसमें क्या होता है, हमारे CPU heat होगा तो चिप शॉर्ट होने का चांस रहता है, मदरबोर्ड में प्रॉब्लम आने का चांस रहता है। तो यदि आपको हीटिंग का इशू आ रहा है तो लैपटॉप को ज्यादा यूज मत करें, उसे पहले ठीक कराएं तब उसको यूज करें। तो हम आपको दिखाते हैं कि इसका फैन हम कैसे चेंज करते हैं। इसमें स्क्रू होते हैं, ये स्क्रू हमने खोले हुए हैं। स्क्रू खोलने के बाद हमें ये हमारे लॉक पे, सिस्टम पे लॉक रहता है, उसको हम खोलते हैं। पूरा लॉकिंग सिस्टम होता है हमारा, बड़े ध्यान से खोलना होता है। सबसे पहले जब हम लैपटॉप पे अंदर काम करते हैं, मदरबोर्ड से कोई सामान हटा रहे हैं या लगा रहे हैं, सबसे पहले हमें जो ये इंटरनल बैटरी होती है उनको खोलते ही हमें उन्हें हटा लेना चाहिए। नहीं तो क्या होता है, हम SSD भी हटा रहे हैं या रैम भी हटा रहे हैं तभी भी हमें ये हटा लेना चाहिए, क्योंकि कुछ होता है करंट रहता है, जैसा बैटरी लगी होती है तो मदरबोर्ड में करंट फ्लो रहता है करंट का, और कोई कीबोर्ड या आपका स्क्रू ड्राइवर या कुछ आपका इसमें स्क्रू गिर जाए, इस टाइप से कुछ हो जाए, तो उससे बचने के लिए आपको सबसे पहले हमें बैटरी रिमूव करनी चाहिए, नहीं तो शॉर्टिंग होने का चांस रहता है। कुछ भी हम फैन हटाए, कीबोर्ड हटाए या रैम हटाए या हार्ड डिस्क हटाए, कुछ भी हटाए, हमें बैटरी डिसेबल कर लेनी चाहिए। सबसे पहला काम हमें इंटरनल लैपटॉप में, क्योंकि एक्सटर्नल होती है वो तो अपने आप ही निकालने, खोलने से पहले निकालनी पड़ती है। पर अब हम देख रहे हैं जो इंटरनल बैटरी आती है, कुछ बंदे देखते हैं कि काम करना शुरू कर देते हैं। ऐसे पास हमारे डीलर के भी लैपटॉप आते हैं जो क्या करते हैं कि उन्होंने बताया कि सर बैटरी लगे लगे में हमने इसकी आपकी कीबोर्ड की केबल हटा के दोबारा लगाई, बैटरी या SSD हटा के लगाई, तो इस तरह की प्रॉब्लम आने के चांस रहते हैं। उनसे बचने के लिए आप सबसे पहले बैटरी को रिमूव कर लें अपने लैपटॉप के मदरबोर्ड से। तो हम आपको फिर इसके बाद दिखाते हैं कि ये आपका ये जो हमारा कि आपका फैन है उसको हम चेंज करते हैं। ये हमारा पुराना फैन है, हम इसमें दूसरा फैन लगाते हैं। ये आप देखोगे दो फैन हमारे पास है, ये पुराना फैन है, ये हम दूसरा इसमें फैन लगा रहे हैं।
एक स्क्रू इसमें ऊपर बाहर से लगेगा और एक हम अंदर से लगाते हैं इसमें। तो ये स्क्रू हमने कनेक्ट कर दिया है। और जब हमें टेस्ट करना है लैपटॉप ठीक करने के बाद, जैसा मैंने फैन इसमें चेंज किया, फैन चेंज करने के बाद जब मैं इसे टेस्ट करता हूं तो हमें वो चार्जर पे ही टेस्ट करना चाहिए। इस चीज का भी ध्यान रखें आप जब आप लैपटॉप खोल रहे हो या कुछ कर रहे हो। <coughs> यदि हमारा लैपटॉप खुला हुआ है तो हमें मोस्टली ये करना चाहिए कि हमें उसे चार्जर पे ही चेक करना चाहिए, ना कि हमें उसे बैटरी लगा के चेक करना चाहिए। क्या होता है जब हम बैटरी लगा के चेक करते हैं, मान के चलो कोई प्रॉब्लम रह जाती है, हमारा फैन शॉर्ट है, सपोज करो कि हमारा फैन शॉर्ट है, हमने रैम लगाई है, हमारी रैम में कोई दिक्कत है, या हमने एसएसडी लगाई है, हमारी एसएसडी में कोई प्रॉब्लम है, बैटरी यदि हम लगाएंगे तो आपके मदरबोर्ड पे प्रॉब्लम आने के चांस रहते हैं। यदि हम चार्जर लगाएंगे, चार्जर क्या होगा, मशीन को ऑन नहीं करेगा, जहां पे भी उसे शॉर्टिंग दिखेगी तो वो मशीन को ऑन नहीं कर पाएगा और हमारी हम प्रॉब्लम से बच जाएंगे। तो हमने अभी ये लगा के इसको चेक किया है, चेक करते हैं कि हमारा फैन चला है या नहीं चला है। थोड़ा टाइम लेगी क्योंकि क्या होता है, ये जो इंटरनल बैटरी जो आ रही है ये सीमोस का भी काम यही करती है। हमारी बायोस में दिक्कत हो जाती है जिस वजह से लेट डिस्प्ले आता है, लेट ऑन होती है मशीनें। तो अब इसकी सीमोस निकल गई है तो बायोस की इसकी सेटिंग रीसेट हो जाती है, जिस वजह से ये हमारा थोड़ा टाइम लेगी मशीन ऑन होने में। ये आप देख रहे हो हमारा एरर फिर भी आ रहा है नया फैन लगाने के बाद भी। तो हमारी प्रॉब्लम जो है वो मदरबोर्ड से है। मदरबोर्ड में क्या प्रॉब्लम हो सकती है कि हमारे आरपीएम सही नहीं बन रहे हो, फैन ऑन तो हो रहा है कि उसका सेंस ना कर पा रहा हो, ये कई तरह की प्रॉब्लम होती है हमारे मदरबोर्ड में। तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे कि इस प्रॉब्लम के लिए हम जो फैन हमारा काम नहीं कर रहा है, जो हमारा फैन का एरर आ रहा है, उस प्रॉब्लम के लिए हम क्या कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो हम आपको बनाएंगे। आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं कि आपका हमारा वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।